बहुत वर्षों की मेहनत के बाद एक किसान ने सुन, सुंदर बगीचा बनाया। बगीचे के बीचों बीच में एक पेड़ लगाया और जिसकी छांव में बैठकर बहुत सुकून अनुभव होता था। एक दिन किसान का पड़ोसी आया। बगीचे को देखते ही उसने बोला, ये बगीचा तो बहुत सुंदर है, परंतु तुमने ये मनहूस पेड़ क्यों लगा रखा है? तब किसान ने उससे पूछा, अरे क्या तुम नहीं जानती, इस प्रजाति के पेड़ मनहूस माने जाते हैं। ये जहाँ होते हैं अपने साथ दुर्भाग्य ही लाते हैं। इस पेड़ को जल्दी से जल्दी कटवा दो। तब पड़ोसी बोला, पड़ोसी तो चला गया, लेकिन किसान उस बात से परेशान रहने लगा। वह डरने लगा कि कहीं इस मनहूस पेड़ की वजह से और मेरे साथ में अशुभ ना घट जाए। अगले दिन ही वह उसने पेड़ कटवा डाला। पेड़ बड़ा था, उसकी लकड़ियाँ पूरे बगीचे में इधर उधर फैल गई। तब फिर वही पड़ोसी वापस आया और उसने कहा कि ये लकड़ियाँ तो इतनी बेकार की इतनी सुंदर बगीचे में क्यों रखी हुई हैं, इसे तुम मेरे घर पर रखवा दो। तब लकड़ियाँ जो है उसने उसको दे दी और उसने अपने घर पर रख ली। तब बाद में उसकी जो है किसान की अकल अ, जो है कुछ काम करी कि उसने कहा कि इसने जो है पड़ोसी ने कहीं लालच में आकर तो नहीं ऐसा मेरा करवा दिया। तब वह दुखी मन होकर और लाओत्से के पास में गया। तब लाओत्से ने मुस्कुराकर उससे बोला कि तुम्हारे पड़ोसी ने सची तो कहा था कि वो पेड़ वास्तव में मनहूस था, तभी तो वो तुम्हारे तुम्हारे जैसे मूर्ख के बगीचे में लगा हुआ था। तब किसान का मन और भी भारी हो गया। तो तब लाओत्से ने उसे कहा कि तुम उदास मत हो, अब तुम पहले जैसे मूर्ख नहीं रहे। तुमने एक पेड़ तो गवा दिया, लेकिन एक कीमती सीख जरूर सीख ली कि जब तक तुम्हारी अपनी समझ में ना आए तो तब तक आप दूसरों की बातों को जो है नहीं मानिए, दूसरों की सलाह पर मत कोई भी कदम उठाएँ। तो ऐसा ही जो है अधिकतर सभी के साथ में घटता है ना। तो जब तक अपना मन पूरी तरह से सहमत ना हो ना किसी चीज के लिए, तो तब तक भी हमें जो है दूसरों की सलाह नहीं माननी चाहिए। दूसरों की सलाह तब तक तब माननी चाहिए जब हमारा मन भी पूरी तरह से उसके लिए तैयार हो जाए।